नमस्कार, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आए आज हम एक नई वीडियो से अपनी शुरुआत करते हैं। आज हम आपको बताएंगे multani mitti के बारे में। ये हम कल multani mitti एक पहाड़ी इलाके से लेकर के आए हैं। आपको मैं इसका इस्तेमाल बताना चाहूँगी। हज़ारों साल से जब साबुन नहीं था, लोग उस ज़माने से आज तक multani mitti का इस्तेमाल करते आए हैं। जिस ज़माने में साबुन और सर्फ नहीं होता था, लोग तब भी नहाया करते थे। तब ये कुदरती मिट्टी का इस्तेमाल ज़्यादा किया जाता था। ये आप जो देख रहे हैं ये multani mitti है। ये ये नदियों के तलछट, तलछट का मतलब होता है जब बरसात होती है तो पहाड़ों के नीचे से मिट्टी खुद ब खुद बह के आती है और जो बरसाती नदियाँ होती हैं वो बाद में सूख जाती हैं। उसके नीचे के तल में ये मिट्टी पाई जाती है। ये यहाँ पर हिमाचल प्रदेश से लाई जाती है। इसके बारे में बताना चाहेंगे कि जब बरसात में घमौरियाँ बहुत ज़्यादा निकलती हैं तो ये कुदरती तौर पे इसको साबुन की तरह इस्तेमाल करना चाहिए। इससे घमौरियाँ या पित्त बोलते हैं, ये सब खुद ब खुद ठीक हो जाते हैं। यही नहीं, इसको फेशियल के तौर पे भी इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपने घर में इसका फेशियल बनाना हो तो मैं आपको एक बहुत सिंपल सा नुस्खा बताना चाहूँगी जो मैं खुद भी इस्तेमाल करती हूँ और ये कोई भी इस्तेमाल कर सकता है। हम लोग इवन मेरे बच्चे छोटे थे तो मैं नहलाने के तौर पर इसी मिट्टी का इस्तेमाल करती थी। आप लगभग ये दो कड़छी पानी और ये आपको दिखाना चाहूँगी, ये लगभग एक कड़छी दूध है। अगर आपके पास दूध मौजूद नहीं है, आप दही का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बारह घंटे पहले इसको आप भिगो लें। इस तरह से इसको आप भिगो के इसमें ये दूध को डाल दें। इसको लगभग बारह घंटे तक हमने भिगोए रखना है। उसके बाद इसको चमची से हिलाकर इसका घोल बना लें और आप चाहें तो इससे नहा सकते हैं, चाहें तो फेस पैक बना करके आप अपने चेहरे पे लगा सकते हैं। जिन लेडीज़ को स्किन एलर्जीज होती है उनके लिए ये अमृत समान है। ये देखें, ये multani mitti है। हम इसका बारह महीने इस्तेमाल करते हैं। इसकी तासीर ठंडी होती है। मैंने यहाँ पर जो पुराने ज़माने के लोग हैं उनको भी देखा है कि वो आज तक इस मिट्टी का इस्तेमाल करते आए हैं। नाजरीन, उम्मीद है कि आपको मेरी ये आज की छोटी सी वीडियो multani mitti के ताईं ज़रूर पसंद आई होगी। आज के लिए बस इतना ही। आप मेरे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको मेरी ये आज की वीडियो कैसी लगी। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।